आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ healthy and tasty masala oats की रेसिपी। masala oats बनाने के लिए मैंने ये रोस्टेड oats लिए हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में तेल गरम कर लेते हैं, फिर उसमें जीरा डालते हैं और कटी हुई प्याज और हरी मिर्ची डालते हैं। दो तीन मिनट फ्राई करने के बाद हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से प्याज को फ्राई कर लेते हैं। जब हमारी प्याज पूरी तरह से फ्राई हो जाएंगी तो हम कटे हुए टमाटर डालकर टमाटर को भी सॉफ्ट कर लेंगे। टमाटर सॉफ्ट होने के बाद हम oats डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक बोल oats लिए थे तो मैं यहाँ दो बोल्स पानी डालूँगी। पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे और oats को ढककर चार पाँच मिनट के लिए पका लेंगे और बीच बीच में चलाते भी रहेंगे और फ्लेम को रखेंगे लो टू मीडियम। तो चलिए हमारे masala oats बनकर तैयार है, एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। दिख रहे हैं ना हमारे masala oats एकदम टेस्टी। तो अब हरे धनिए से अच्छे से गार्निश कर लेते हैं। masala oats की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.